So hello and welcome back to my channel the Education Hub. तो आज है हमारा डे फाइव हमारी curriculum pedagogy and evaluation की सीरीज़ का, और जो हमारा आज का topic है वो है Teaching Learning Process. तो इस topic को मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड करा है, और जो आज का मतलब आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है Pedagogy एंड प्रिंसिपल्स। ठीक है, इसके बारे में हम जानेंगे। देखिए, concept of Pedagogy, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि Pedagogy होती क्या है। Pedagogy होती है पढ़ाने का स्टाइल, ठीक है, कि जो हम पढ़ाते हैं उसको हम किस तरीके से पढ़ाते हैं, कोई अपना topic है उसे हम बच्चों को किस तरह से समझाते हैं, वो होती है Pedagogy. ठीक है, तो Pedagogy एक आर्ट है, एक साइंस है और एक प्रोफेशन है टीचिंग का। ठीक है, और ये बेस होता है, मतलब बच्चे की लर्निंग, Teaching Learning Process में ये एक बेस होता है। ठीक है, तो अब Pedagogy का नेचर क्या होता है, कैसा होता है, तो सबसे पहले देखेंगे कि यह वर्ड मिला कहाँ से है। तो ये जो Pedagogy वर्ड है ये एंशिएंट ग्रीस वर्ड से मिला है। पहले के टाइम के लोग इसको यूज़ करते थे, ठीक है, मतलब पुराने टाइम पे। और इसका मतलब होता था ये अपने स्लेव्स वगैरह के लिए, से पहले के टाइम पे अपर क्लास लोग अपने बच्चों के लिए स्लेव्स रखते थे। ठीक है, तो जैसे उनके बच्चे उन जैसे स्लेव्स हैं वो बच्चों को पालते थे, तो उस पालने के तरीके को Pedagogy बोला जाता था। यानी बच्चों को कैसे रखा जा रहा है, बच्चों का पालन पोषण कैसे किया जा रहा है, उसको Pedagogy, Pedagogy बोला जाता था। और अब इससे हमें Pedagogy मतलब बेसिक सा मीनिंग है कि हम बच्चे को कैसे अपब्रिंगिंग कर रहे हैं, क्या सिखा रहे हैं, क्या समझा रहे हैं। ठीक है, Pedagogy link the previous learning with the new one. जैसे आप लोगों ने Lesson plans बनाए होंगे तो उसमें आपको क्या करना होता है, बच्चों की प्रीवियस नॉलेज चेक करनी होती है। तो ऐसे ही Pedagogy जो होती है बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को न्यू नॉलेज से जोड़ता है। Pedagogy promotes the learner in new involvement. Pedagogy ये देखता है कि बच्चा क्या सीखा है, उसकी नई सीखने में उसकी क्या इन्वॉल्वमेंट रही है, क्या सिर्फ टीचर ने ही तो उसे कोई चीज़ बता नहीं दी, मतलब बच्चों को टीचर को एक्सप्लोर करने का मौका देना चाहिए। ठीक है, जैसे टीचर है वो कोई एक topic है कि लीव्स ऐसी होती है, उसके इतने पार्ट्स होते हैं, उसके मिडरिब होती है, जो भी होता है, तो वो बच्चों को दिखाए, फिर उन बच्चे खुद एक्सप्लोर करें। ऐसा ना हो कि लर्नर्स की इन्वॉल्वमेंट ना हो। फिर Pedagogy provides for the individual differences. हर एक बच्चा अलग होता है, डिफरेंस होते हैं, उनके इंटेलिजेंस अलग होती है, इंटरेस्ट अलग होता है, तो Pedagogy को इस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए। Pedagogy सेल्फ लर्निंग को प्रमोट करता है, बच्चा खुद सीखे, खुद अपने पेस पे सीखे, uh, मतलब जिस पेस पे उसे सीखना है, धीरे सीखना है, स्लो सीखना है, वो सीख चुका है तो नेक्स्ट चीज़ सीखे। ठीक है, फिर है Pedagogy imparts different level of knowledge. धीरे धीरे बच्चों की लेवल जो है नॉलेज का वो बढ़ता है। Pedagogy लीड्स टू इनोवेशन, बच्चा नई चीज़ें करना सीखता है। Pedagogy success evaluative techniques. Pedagogy में हमें ये देखना है कि नई स्ट्रैटेजीज़ क्या हैं बच्चों को सिखाने की, ठीक है, और उसके बाद जब उनका इवैल्यूएशन होगा, बच्चे ने कैसी लर्निंग ली है, ये देखना होता है। Pedagogy रिक्वायर्स स्कैफोल्डिंग लर्निंग, मतलब स्कैफोल्डिंग लर्निंग वो लर्निंग होती है कि जहाँ जहाँ बच्चे को ज़रूरत पड़ेगी वो अटकेगा वहाँ हेल्प कर दो, वरना ऐसा नहीं है कि उसे खुद एक्सप्लोर करने का मौका ना दिया जाए।
Pedagogy promotes both individual and social process and outcomes. मतलब बच्चे को खुद भी ग्रो करे, सोशली भी बच्चा ग्रो करे, उसके आउटकम्स भी अच्छे हैं, मतलब बच्चा खुद भी अपने आप में डेवलपमेंट करे, इंडिविजुअली भी, ग्रुप के साथ मिलके भी, ठीक है। तो सब चीज़ों पे फोकस किया जाता है, ठीक है। फिर है Pedagogy encourages informal learning. ऐसा नहीं है कि क्लासरूम में ही बच्चा सीखेगा, नहीं, फ्रेंड्स के थ्रू, फैमिली के थ्रू भी बच्चा सीख सकता है। Pedagogy इस पर बिलीव करती है। And pedagogy believes in the growth of teaching faculty. Teaching faculty की ग्रोथ, ग्रोथ मतलब नंबर्स में भी और क्वांटिटी भी और क्वालिटी भी, कि जो टीचर्स उन्हें पढ़ा रही है उनके लिए भी टाइम टू टाइम सेमिनार्स होने चाहिए, कोर्स होना चाहिए, ठीक है, इस पर भी बिलीव करता है। फिर pedagogy prepare learner for life situation. Pedagogy ये मानता है कि बच्चों को हमें वो चीज़ सिखानी चाहिए जो आगे उनके लाइफ में काम आए। अब तो देखिए जो हमारा नेक्स्ट topic है वो है हमारा principles of teaching. तो देखिए हमारे गाइडिंग प्रिंसिपल्स क्या होते हैं टीचिंग के। हमारे तीन गाइडिंग प्रिंसिपल्स होते हैं। देखो प्रिंसिपल्स हम दो टाइप्स के पढ़ेंगे टीचिंग में, एक गाइडिंग प्रिंसिपल्स होंगे, एक स्पेसिफिक प्रिंसिपल्स होंगे। देखिए गाइडिंग प्रिंसिपल्स क्या होते हैं हमारे, सबसे पहला है principle of setting the learning environment. मतलब जब हम बच्चे को पढ़ा रहे हैं, Teaching Learning Process चल रहा है, तो सबसे पहले हमारा इन्वायरमेंट जो है वो अच्छा होना चाहिए, बच्चे के इंटरेस्ट, एटीट्यूड, ठीक है, सब अच्छा होना चाहिए, इन्वायरमेंट अच्छा होना चाहिए, नॉइज़ ना आए ज़्यादा, तो सबसे मेन है इन्वायरमेंट। या फिर बच्चे को आ, क्या कहते हैं, अच्छा फील नहीं होता क्लासरूम में, उससे सब बच्चे बुली करते हैं, तो उसके लिए वो इन्वायरमेंट भी अच्छा नहीं होगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। फिर है principle of for carrying out the teaching, कैसे बच्चे को पढ़ा रहे हैं, प्रोसीजर वो अच्छा होना चाहिए। मतलब बच्चों को सिर्फ एक ही तरीके से पढ़ा रहे हैं, क्लास में बिठा के पढ़ा रहे हैं, वो भी बोरिंग हो जाएगा, बाहर लेके जा रहे हैं हमेशा तो उससे सिलेबस कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो तरीका हमें देखना है कि किस topic को कैसे पढ़ाना है, टाइम मैनेज करना है। Principle at the concluding stage, इसमें क्या होता है कि प्रोसीजर और मेथड्स जिसको यूज़ करके बच्चे को पढ़ाया उससे क्या आउटकम्स आए, बच्चे ने क्या सीखा, वो चेक करना होता है, ठीक है। तो ये तो हमने कुछ इसके प्रिंसिपल्स देखे, गाइडिंग प्रिंसिपल्स। अब हम इसके कुछ देखेंगे, जर्नल प्रिंसिपल्स देखेंगे, जो स्पेसिफिक प्रिंसिपल्स देखेंगे, सॉरी। सबसे है पहला है प्रिंसिपल ऑफ डेफिनेट एम, यानी एम होना चाहिए बच्चों की जब हम पढ़ाई स्टार्ट करें कि एक अच्छा लर्नर बनाना है उसे। फिर है principle of activity, activity method का यूज़ करवा के। प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेशन, पहले बच्चा मोटिवेटेड है पढ़ने के लिए रेडी रहे। फिर प्रिंसिपल ऑफ कोऑपरेशन, बच्चा एक दूसरे के साथ मिलके पढ़े सीखे। प्रिंसिपल ऑफ क्रिएटिविटी, से बच्चों को याद करना या कोई एक topic समझाना इतने तक लिमिटेड नहीं होना चाहिए, वो क्रिएटिव भी बने। प्रिंसिपल ऑफ सजेस्टिवनेस, बच्चा अपने suggestions भी प्रोवाइड कर सके। प्रिंसिपल ऑफ प्रोग्रेसिवनेस, बच्चा आगे बढ़ोतरी करे, प्रोग्रेस करे। प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस, हर एक बच्चा अलग होता है, कुछ फास्ट लर्नर्स होते हैं, कुछ स्लो लर्नर्स होते हैं, सबका हमें ध्यान में रखना है। Principle of change and rest, मतलब चेंजेस आते रहने चाहिए क्लासरूम में, कभी किसी तरीके से आने चाहिए, कभी किसी तरीके से आने चाहिए, स्टेप्स चेंज होते रहने चाहिए, ठीक है।
जैसे आज बच्चों को पढ़ने का मन नहीं है तो कुछ उन्हें और एक्टिविटी करवा दी, तो चेंज भी मिलना चाहिए बच्चों को और रेस्ट भी। प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ एक्सप्रेशन, बच्चों को अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका मिलना चाहिए। फिर है प्रिंसिपल ऑफ प्रमोट फीडबैक, जैसे टीचर ने पढ़ाया तो वो उन्हें मौका दे कि बच्चों को समझ आया या नहीं आया, या बच्चे जब कुछ अपनी बात रख रहे हैं तो टीचर को उसे फीडबैक ज़रूर देना चाहिए, उसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो आज की वीडियो में हमने यही देखा कि Pedagogy क्या होती है और हमें कैसे क्या प्रिंसिपल्स हैं टीचिंग के, कैसी Teaching Learning होनी चाहिए, ठीक है। होप है आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपके कोई भी डाउट्स होते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है, वहाँ पे भी जाके आप लोग पूछ सकते हैं। And if you like watching the Education Hub videos तो do subscribe to my channel. Thanks for watching.